नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बात करेंगे एक Documentary Series के बारे में। नाम है First Act, आई है ये Amazon Prime Video पे। इसके Creative Producer हैं Amol Gupte और डायरेक्टर हैं दीपा भाटिया। दोस्तों, Review की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज और मूवीज के Review के साथ-साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और दोस्तों, ये डॉक्यूमेंट्री हमें कहानी बताती है कुछ Child Artist की, उनके सपनों की और उनके संघर्ष की। और ये जो विषय रखा गया है, इसको लेने के लिए, इस पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए मुझे लगता है कि Amol Gupte साहब की तारीफ करनी होगी। हालांकि बच्चों को लेकर के वो कंटेंट बनाते रहे हैं, स्टीली का डब्बा जैसी फिल्म उन्होंने बनाई है, लेकिन इस डॉक्यूमेंट्री में उन्होंने Child Artist के संघर्ष को दिखाया है, पर्दे के पीछे जो अंधेरा है उसको दिखाने की कोशिश की है और ये एक प्रशंसनीय, एक सराहनीय प्रयास आप कह सकते हैं। दोस्तों देखिए, जो फिल्म की, टेलीविज़न की, वेब सीरीज़ की दुनिया है वो बहुत ही चमकीली है। जब कोई कलाकार पर्दे पे दिखता है, कुछ परफॉर्म करता है, उसकी तारीफों के पुल बनते हैं, तो ये सब जो चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छी होती हैं। लेकिन इसके पीछे बहुत सारा संघर्ष है, बहुत सारी मेहनत है, बहुत सारी निराशा है और कई तरह की दुश्वारियों को पार करने के बाद चमकीले पर्दे पे आने का मौका किसी को मिलता है। तो यहाँ जो चमकीली दुनिया है उसके पीछे की जो उसके पीछे जो स्याह चीजें हैं, जो अंधेरापन है, जो इसका डार्क सीक्रेट है, वो हमारे सामने खुल करके आता है। और दोस्तों देखिए कि जो लोग कभी लाइमलाइट में आ जाते हैं, फिर जब उनको कोई काम नहीं मिलता, आर्थिक तंगी का सामना उनको करना पड़ता है, बार-बार ऑडिशन देते हैं, बार-बार इनकार करना, इनकार कर दिया जाता है उनको, तो ये सब झेलना एक बहुत ही मुश्किल काम है। और ख़ास करके जब ये सब बच्चों के साथ हो रहा हो। देखिए, बच्चों का जो है मन बहुत कोमल होता है, लेकिन वो सब चीज़ों को समझते हैं, महसूस करते हैं, भले ही एक्सप्रेस ना कर पाते हो। तो यहाँ हमको ऐसी ही चीज़ें दिखती हैं कि किस तरह से बच्चों के लिए ये जो फील्ड है, एक मुश्किल भरा फील्ड है, एक दुश्वारियों भरा फील्ड है। और यहाँ खास करके माँ-बाप की भूमिका भी हमको समझ में आती है। देखिए, बच्चा क्या करेगा, क्या सोचेगा, इसके लिए उसको थोड़ा बड़ा होना, थोड़ा समझदार होना ज़रूरी है। लेकिन कई बार ये होता है कि माँ-बाप अपने अधूरे सपने का बोझ बच्चे पे डाल देते हैं। जो चीज़ वो चाहते थे अपने जीवन में और खुद नहीं कर पाए, अब उनको लगता है कि जो उनका बच्चा है वो बहुत ही टैलेंटेड है और वो करेगा, वो वो सब कर लेगा जो उन्होंने कभी सोचा था। मतलब वो रातों रात स्टार भी बन जाएगा, करोड़ों रुपए कमाएगा, ज़बरदस्त उसकी फैन फॉलोइंग होगी और इस बच्चे की सफलता के पीछे वो भी एक आसान, एक ग्लैमर वाला जीवन जिएंगे। और इस सीरीज़ में ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको दिखती है। ये सीरीज़ को देखते हुए मुझे कई बार बहुत ही दुख हुआ, कई बार अफसोस हुआ देख करके, जब मैंने देखा कि किस तरह से माँ-बाप छोटे-छोटे बच्चों को प्रेशराइज कर रहे हैं, इवन कि उसको टॉर्चर कर रहे हैं, उसको पैसा कमाने की मशीन समझ रहे हैं। बच्चा खेलना चाहता है, आराम करना चाहता है, थक गया है, लेकिन माँ-बाप उसके पीछे पड़े हैं और उनको लगता है कि वो एकदम सही कर रहे हैं। देखिए, सबसे ख़राब बात यही है, उनको ये लगता है कि वो अपने बच्चे का कैरियर बना रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं समझते कि बच्चे का बचपन वो नष्ट कर दे रहे हैं। और यहाँ मैंने देखा इस सीरीज में, देखिए आप कि एक बच्चा है ढाई साल का और माँ-बाप एकदम उसके पीछे पड़े हैं कि तुम ऑडिशन कैसे दोगे, तुम कैसे बोलोगे, अपनी प्रोफाइल दिखाओगे, मतलब क्या हो रहा है ये। और मुझे लगता है कि ये तो चंद बच्चों की कहानी है, ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे, किसी ने पढ़ाई पूरी नहीं की और किसी ने इस निराशा को वो झेल नहीं पाया, गलत रास्ते पे चला गया। तो ये जो सच्चाई लाई गई है सामने, ये एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ थी। और ख़ास करके रियलिटी शो में हम देखते हैं, देखिए हर रियलिटी शो में 10-20 नए बच्चे आ जाते हैं। अब उसमें एक दो तो हैं जो विनर हो जाते हैं, बाकी का क्या होता है? कभी किसी ने जानने की कोशिश की है, किसी ने समझने की कोशिश की है? तो ये जो चमकीली दुनिया है, ये बहुत ही निर्दयी और निष्ठुर दुनिया है और ख़ास करके बच्चों के लिए तो ये बहुत ही ख़राब जगह है। अनटिल कि उसको आप एक तरीके से लेकर के जाएं, किसी उसको कोई प्रेशर ना डालें, अगर उसका कोई नेचुरल टैलेंट है तो उसको निखारें, तो वो बात हो सकती है। तो यहाँ दोस्तों ये सब चीज़ें देखना एक कहिए कि अच्छा एक्सपीरियंस भी है, एक सीरीज़ के तौर पे, एक डॉक्यूमेंट्री के तौर पे जब हम देखते हैं तो अच्छा लगता है, लेकिन जब बच्चों की कहानी देखते हैं तो अफसोस भी होता है। और यहाँ आपको बहुत सारे Child Artist का, फिल्म मेकर्स का, या फिर जो कास्टिंग डायरेक्टर हैं उन लोगों के विचार भी सुनने को मिलते हैं। यहाँ आपको जैसे सारिका दिख जाती हैं, या फिर जुगल हंसराज हैं, दर्शील सफारी हैं, Amol Gupte खुद भी आपको स्क्रीन पे दिखते हैं, मुकेश छाबड़ा दिखते हैं। तो ये सब चीज़ें देखने के बाद एक कहिए कि कुछ ऐसी सच्चाई हमारे सामने आती है। और जो माँ-बाप अब ये सोच रहे हैं ना कि उनको अपने बच्चे को रातों रात स्टार बनाना है, उनको पहले ये चीज़ें देख लेनी चाहिए।
और दोस्तों देखिए, ये जो एफर्ट है ये एक सिंसियर एफर्ट है, ये एक सीरियस एफर्ट है और इसकी आपको तारीफ करनी पड़ेगी। और जिस तरह से ये डॉक्यूमेंट्री हमारे सामने पेश की गई है उसमें डिटेल भी है, उसमें अलग-अलग तरह के विचार भी हैं, समस्या को हर तरह से समझने की कोशिश की गई है। तो ये सब एक महत्वपूर्ण बात है। तो मैं तो कहूँगा कि आप इस सीरीज़ को ज़रूर ही देखिए, एक आई ओपनर जैसी हो सकती है ये। छः एपिसोड आया है अभी और अभी जो एपिसोड्स हैं वो मतलब 30-35 मिनट के हैं, साफ़ सुथरी ये सीरीज़ है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। और ये देखना तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। मेरी रेटिंग है पाँच में से चार की। तो दोस्तों आज इतनी ही बात। आपको ये Review कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा और आपने अगर ये सीरीज़ देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।